आज के Video में हम बात करने वाले हैं कि बिजनेस की capital या profit liability की side में क्यों show होती है। क्योंकि liability का मतलब होता है उत्तरदायित्व, यानी वो पैसा जो हमें किसी को pay करना है। तो यहाँ पर सवाल ये है कि हमारी capital और हमारा profit हमें किसको और क्यों pay करना है, इस कंफ्यूजन को हम इस Video में दूर करेंगे। So before we get started, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और Tally ERP9 को डीपली सीखना चाहते हैं तो आपको मेरे चैनल पर Tally ERP9 का full free course basic to advance, Tally ERP9 के बेस्ट शॉर्टकट्स, Tally ERP9 के best tips and tricks, Tally ERP9 का एडिशनल फीचर्स और अकाउंटिंग से रिलेटेड एक्स्ट्रा नॉलेज, ये सब कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे चैनल पर मिल जाएगा, जिसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप चाहे तो देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप जानना चाहते हैं कि अकाउंटिंग का काम मार्केट में कैसे किया जाता है तो उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Afzal dot two five two four. Instagram पर आपके साथ लाइव Video शेयर करता हूं जिसमें ये बताता हूं कि अकाउंटिंग का काम मार्केट में कैसे किया जाता है। तो इतना सब कुछ आपको सीखने को मिलेगा। जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं Video अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और साथ में इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना बिल्कुल ना भूलना। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए Video को शुरू करते हैं। तो इसको समझने के लिए सीधा मैं एक एग्जाम्पल से शुरू करूंगा कि मान लीजिए सलमान एक व्यक्ति है और उसने एक बिजनेस शुरू किया जिस बिजनेस का नाम एक्स वाई जेड कंपनी है। तो सबसे पहली बात दिमाग में आप ये बैठा लीजिए कि सलमान और एक्स वाई जेड कंपनी ये दोनों अलग-अलग हैं। अब जैसे ही सलमान 5 लाख रुपए से बिजनेस शुरू करता है तो ये 5 लाख रुपए Salman X Y Z company को दे देता है। अब एक्स वाई जेड कंपनी उससे माल खरीदती है या दुकान किराए पर लेती है या ऑफिस बनाती है, दुकान के लिए फर्नीचर ऐसी या कंप्यूटर खरीदती है, वो एक्स वाई जेड कंपनी की डिमांड के अकॉर्डिंग 5 लाख रुपए काम आएंगे। तो अब मान लीजिए कि सलमान अगर कोई बिजनेस शुरू ही नहीं करता तो ना तो उसे माल खरीदने की ज़रूरत पड़ती, ना दुकान किराए पर लेने की ज़रूरत पड़ती, ना ही फर्नीचर, कंप्यूटर या ऐसे खरीदने की ज़रूरत पड़ती। ओवरऑल जो सलमान के पास 5 लाख रुपए थे वो उसे एक्स वाई जेड कंपनी में लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो यहाँ पर जैसे ही सलमान 5 लाख रुपए एक्स वाई जेड कंपनी को दे देता है तो ये एक्स वाई जेड कंपनी के ऊपर liability खड़ी हो जाती है कि सलमान ने जो 5 लाख रुपए इस कंपनी में दिए हैं वो पैसे सलमान को वापस लौटाने हैं। ये एक्स वाई जेड कंपनी के ऊपर liability है।
अब इसको और ज़्यादा बेहतर ढंग से समझने के लिए इस एग्जाम्पल को मैं और ज़्यादा ईजी कर देता हूँ कि मान लीजिए कि सलमान ने एक बिजनेस शुरू किया और पाँच लाख रुपए नकद capital से एक्स वाई जेड कंपनी को दे दिए और उन पाँच लाख रुपए से एक्स वाई जेड कंपनी ने अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग दो लाख रुपए का माल खरीद लिया बेचने के लिए, पचास हज़ार रुपये शॉप रेंट की सिक्योरिटी दे दी, यानी जहाँ पर दुकान किराए ली है उसकी पचास हज़ार रुपये सिक्योरिटी दी है, जो सिक्योरिटी हमें वापस मिल जाएगी जब भी हम बिजनेस को बंद करेंगे। बीस हज़ार रुपये का कंप्यूटर खरीदा बिजनेस यूज़ के लिए, बिल वगैरह बनाने के लिए। चालीस हज़ार रुपये का फर्नीचर खरीदा, ये भी बिजनेस यूज़ के लिए है। चालीस हज़ार रुपये की एसी खरीदी ठंडी हवा खाने के लिए, और डेढ़ लाख रुपये जो है नगद बैलेंस पड़ा है। तो company X Y Z company की बैलेंस शीट जो है कुछ इस तरह से तैयार हो जाएगी, जिसमें liability के साइड में पाँच लाख रुपए आएंगे, वो पाँच लाख रुपए जो सलमान ने एक्स वाई जेड कंपनी को दिए हैं, और ये पाँच लाख रुपए कंपनी के ऊपर liability है कि जो सलमान ने पाँच लाख रुपए कंपनी को दिए हैं वो वापस सलमान को लौटाने हैं। और एसेट्स की साइड में कुछ इस तरह से शो होगा, जिसमें सबसे पहले जैसे दो लाख रुपए का जो हमने माल खरीदा है वो हमारे क्लोजिंग स्टॉक में शो होगा, ये अब हमारी संपत्ति है, दो लाख रुपए माल हमने खरीद लिया। इसी तरह पचास हज़ार रुपये शॉप रेंट की सिक्योरिटी जो हमें दुकान बंद करने के बाद में वापस मिलनी है, ये डिपॉजिट एंड एसेट्स की साइड में शो होगा, ये भी हमारी संपत्ति है। इसी तरह बीस हज़ार रुपये का कंप्यूटर जो बिजनेस की संपत्ति है, इसी तरह चालीस हज़ार रुपये का फर्नीचर, ये फिक्स्ड एसेट्स है, कंप्यूटर भी फिक्स्ड एसेट्स है, और चालीस हज़ार रुपये की एसी जो बिजनेस यूज़ के लिए खरीदी ये भी हमारी फिक्स्ड एसेट्स है। और डेढ़ लाख रुपये नकद जो एक्स वाई जेड कंपनी के पास में पड़ा है, ये कैश इन हैंड के ग्रुप में शो होगा और ये भी हमारी संपत्ति है। तो इस तरह से इधर पाँच लाख रुपए की संपत्ति शो हो जाएगी और इधर पाँच लाख रुपए की liability, तो ये बैलेंस शीट हो गई बराबर। तो अब मान लीजिए कि सलमान किसी भी वजह से, किसी भी वजह से बिजनेस को यहीं के यहीं बंद कर देता है, यानी वो फैसला कर लेता है कि मुझे इस बिजनेस को आगे कंटिन्यू नहीं करना है, तो सलमान ने जो capital के पाँच लाख रुपए लगाए थे वो एक्स वाई जेड कंपनी को सलमान को वापस देने पड़ेंगे। पाँच लाख रुपए जो प्रोप्राइटर्स capital account के liability में खड़े हैं वो पैसा कंपनी को सलमान को देना है। तो वो कहाँ से लाएगी मैं आपको बताता हूँ। जो डेढ़ लाख रुपए एक्स वाई जेड कंपनी के पास कैश पड़ा है वो डेढ़ लाख रुपए दे देगी, तो पाँच लाख में से डेढ़ लाख ये कम हो जाएंगे। दो लाख रुपए का जो माल खरीदा था वो माल कंपनी के पास पड़ा है, ये दो लाख रुपए भी कंपनी सलमान को दे देगी, तो इस तरह दो लाख रुपए और कम हो जाएंगे। और बीस हज़ार रुपये का कंप्यूटर, चालीस हज़ार रुपये का फर्नीचर और चालीस हज़ार रुपये की एसी जो बिजनेस यूज़ के लिए ली थी वो भी कंपनी सलमान को दे देगी कि आप इसको अपने घर पे यूज़ कीजिए, तो इस तरह एक लाख रुपये और कम हो जाएंगे। और पचास हज़ार रुपये की शॉप रेंट की सिक्योरिटी दी थी जो सिक्योरिटी हमें दुकान बंद होने के बाद में वापस मिलनी है तो वो पचास हज़ार रुपये भी X Y Z company Salman को दे देगी। तो इसी तरह हमारी एक्स वाई जेड कंपनी की पूरी की पूरी पाँच लाख रुपए की संपत्ति जो है वो पूरी की पूरी सलमान को दे देगी। तो पाँच लाख रुपए की संपत्ति भी खत्म हो जाएगी एक्स वाई जेड कंपनी की, और पाँच लाख रुपए की liability भी एक्स वाई जेड कंपनी की खत्म हो जाएगी। ओवरऑल मैं ये कहना चाहता हूँ कि किसी भी कंपनी की बैलेंस शीट में जो capital liability की साइड में शो होती है वो liability कंपनी के ऊपर होती है, ना कि उसके प्रोपराइटर, यानी जिसका बिजनेस है उस पर कोई liability नहीं होती। तो ये तो थी capital account की बात। उम्मीद करता हूँ कि आपको बड़े प्यार से समझ में आ गई होगी। तो अब बात करते हैं कि profit जो है वो liability की साइड में क्यों शो होता है, profit क्यों liability है। तो देखिए दोस्तों, इसका भी बहुत सिंपल सा आंसर है। सलमान ने एक्स वाई जेड बिजनेस को profit कमाने के लिए ही शुरू किया है और एक्स वाई जेड कंपनी में जितना भी profit होता है वो profit सलमान को देना पड़ता है। तो profit भी एक्स वाई जेड कंपनी की liability है, इसलिए profit का बैलेंस जो है वो liability की साइड में शो होता है। तो दोस्तों ये तो था capital और profit के बारे में Video के। Capital और profit जो है वो कंपनी की liability में क्यों आता है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। तो जल्दी मिलेंगे नए Video के साथ, नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए take care and happy Learny.